वीडियो आपको लास्ट तक देखना है, कैसे Microsoft team में आपको class करना है ये सब मैं बताऊंगी आज। आ, आपको class कैसे अटेंड करना है class वो Microsoft team में, ये सब स्टूडेंट के लिए है, आपको बताऊंगी आज। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलना। आपको चलिए दिखाती हूँ कैसे आप लोगों को Microsoft team में class करना है। उससे पहले आप लोगों को स्कूल से आपका यूजर नेम और पासवर्ड लाना है। First you have to get the user name and password from the school, then you have open the Play Store. First आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन करना है, उसके बाद आप लोगों को Microsoft team लिख के सर्च करना है। First you have to search the Microsoft team team on your Play Store. I have already install that Microsoft team on my phone. मैं मेरे मोबाइल में Microsoft team ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये Microsoft team मेरा है। और आप लोगों को क्या करना है, इंस्टॉल करने के बाद में अगर आप लोगों को Microsoft team के बारे में कुछ डाउट हो रहा है कि कैसे DOWNLOAD करना है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मतलब आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, उसमें से जाके आप DOWNLOAD कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि साइन इन करना है। पहले आप लोगों को वो यूजर नेम और पासवर्ड आप लोगों को स्कूल से लाना है, उसके बाद आप लोगों को साइन इन करना है। पहले आप लोगों को क्या करना है कि साइन इन करने के बाद आप साइन इन विथ अकाउंट कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को मेरा ऑलरेडी साइन इन है तो इसीलिए मैं उसको हटा देती हूँ। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, जो यूजर नेम आपको दिया गया है स्कूल से, आपको यूजर नेम एक मिला होगा स्कूल से, और वीडियो को आप लास्ट तक देखना, क्योंकि वो अगर आप कुछ छोड़ गए, अगर someone left that video at the main point, then you don't understand anything about Microsoft Team, how to attend the meeting on Microsoft Team. Especially this video is for your student, how a student attend the class in Microsoft Team. I will tell all the process on this video. मैं आप लोगों को सब बताऊंगी कैसे आप लोग Microsoft team में आप लोगों का वो class अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, आप लोगों को यूजर नेम और पासवर्ड आप लोगों को स्कूल से लाना है। मैं एक आपको डेमो के लिए बता देती हूँ, एक स्कूल का बता देती हूँ, एक बच्चे का। पहले आप लोगों को क्या करना है कि आपको स्कूल से लाना है, उसके बाद आप लोगों का वो यूजर नेम डालना है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर एक साइन इन बटन आया होगा आपके लिए, यहाँ पर एक साइन इन बटन दिखाई दे रहा है। उसके बाद उसको क्या करना है कि साइन इन बटन के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे कि मुझे साइन इन बटन दिख रहा है, इसीलिए मैं साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर रही हूँ। उसके बाद आप लोगों को दिखाई दे रहा है we are signing you in, मतलब आप लोगों को साइन इन के लिए वो परमिशन दे रहा है। अगर आप लोगों का यूजर नेम से आ, मतलब करेक्ट है, अगर आप लोगों का ठीक नहीं है यूजर नेम, आप गलत डाल रहे हैं तो इसीलिए आप लोगों का साइन इन नहीं होगा। उसके बाद आप लोगों को मांगेगा जो आप लोगों को स्कूल से मिला हुआ है, जो मैं मतलब वो जो पासवर्ड स्कूल आप लोगों को प्रोवाइड किए हुए हैं वो वन टाइम पासवर्ड है। मतलब Microsoft team के लिए, मतलब Microsoft team आप लोगों को जो पासवर्ड दिया हुआ है, स्कूल से प्रोवाइड हुआ है, वो वन टाइम के लिए है। मतलब आप एक बार लॉगिन उसके साथ कर सकते हैं, उसके बाद आप लोगों को चेंज करना है। कैसे आप लोग चेंज करेंगे पासवर्ड, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगी, ठीक है। जैसे मैं बोल रही हूँ उस, वो आप उसको फॉलो कीजिए। You follow all the step of Microsoft team I have told you on this video. मैं आप लोगों को जैसा जैसा बोल रही हूँ उस, उसको करना, ठीक है। उसके बाद एंटर पासवर्ड में उसको क्या करना है आप लोगों को, आपका पासवर्ड जो स्कूल में दिया होगा वन टाइम पासवर्ड, उसको आप डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद ये साइन इन ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए, ये जो साइन इन ऑप्शन है उसमें आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद, ठीक है, साइन इन ऑप्शन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आप लोगों को आएगा update your password. Then you have to update your password. First you have to choose the current password, what the school given to you, what the one time password school given to you, please enter that password. Then you have to choose as your wish a new password. आप लोग क्या करेंगे, आप लोगों का जो मन करता है, मतलब आप लोग upper case letter, upper case letter मतलब आप पासवर्ड एक चूज कीजिए जिसमें आप लोगों को कैपिटल लेटर होना चाहिए, स्मॉल लेटर होना चाहिए और एक स्पेशल सिंबल भी होना चाहिए और नंबर भी होना चाहिए। जैसे कि मैं आप लोगों को फॉर एग्जाम्पल आप लोगों को लिखा के बता देती हूँ कैसा होना चाहिए। सपोज मतलब J N V, capital J N V, मतलब आप लोग कैपिटल भी डाल सकते हैं और एक स्पेशल सिंबल जैसे कि J N V at the rate one two three, ये मेरा पासवर्ड हो सकता है। अगर मैं पासवर्ड ऐसे चूज करूँ तो हो सकता है, नहीं तो कैपिटल जे स्मॉल एन उसके बाद वी भी डाल के आप कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। मैं जैसे कि एक मेरा जो विश है वो मैं उसके हिसाब से मैं एक पासवर्ड चूज कर देती हूँ, ठीक है। आप भी वैसे ही चूज कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि करंट पासवर्ड देना है। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड में क्लिक करना है। जो आप करंट पासवर्ड जो है वो आपको स्कूल से मिला होगा और वो जो आप चेंज करेंगे पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड में आप दोनों को आपके विश के हिसाब से, मतलब आप जो देना चाहते हैं वो दे दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर साइन इन ऑप्शन है, उसको क्लिक कीजिए, ठीक है।
उसको क्लिक करने के बाद आप लोगों को ओपन हो जाएगा। We are signing you in, मतलब आपका साइन इन हो गया परफेक्टली। उसके बाद आप लोगों को आएगा notebooks, files and assignment are available. Then you scroll right side, then stay connected with classmates and coaches. Then uh, you uh, uh, next uh, right scroll, then got it. You have to uh, click on this got it option. Got it option uh, के ऊपर आपको क्लिक करना है। गॉट इट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आप लोगों को आ जाएगा, ऐसे ही आप लोगों को आएगा एक पेज जिसमें वो ऐप में आएगा आपको एक page. This page will be appear when you sign in on that uh, team. Uh, when a student uh, log in on that uh, team, then there is a lot of option, uh, NVS learning activity, chat, assignment, teams, and more option is there where you find all the calendar, calls, files, approvals, camera. Uh, there are so many options or features on this uh, uh, your team, um, for student also, for teacher also. Uh, but uh, when uh, how to get the, the link of uh, uh, your class uh, to attend the class, first you have to go to uh, go to Teams. Okay, first you click on this team, uh, Teams option, uh, check whether you uh, whether you add in all the subject or not. Uh, suppose uh, to finally check, uh, मतलब आप लोगों को चेक करना है क्या कौन सा कौन सा class में आप ऐड हुए हैं। अगर आप ऐड नहीं होते हैं, कौन से class में आप अगर ऐड नहीं होते हैं, फिजिक्स का ऐड हुए हैं लेकिन आपका मैथ का सब्जेक्ट है लेकिन आप ऐड नहीं हुए हैं, तो आप लोग क्या करिएगा कि स्कूल को कांटेक्ट कीजिएगा, उसके बाद आप लोगों को वो उस साइड से आ, आपको ऐड कर देंगे, ठीक है। जैसे कि मेरा ऑलरेडी ऐड है seven English, seven Hindi, math, Odia, science, social science, all the classes are added, already added by the school. School से आप लोगों को ऐड हो जाएगा। उसके बाद अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कैसे आप लोग चेक करेंगे कि आपका class कब है। First you have to click on this more option. More option के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। मोर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कैलेंडर का ऑप्शन दिया होगा, कैलेंडर, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। आ, मेरा नेट थोड़ा स्लो है इसीलिए, हाँ देखिए उसके बाद आप लोगों को ऐसे ही शो करेगा। जैसे कि मेरा है मैथ class का वो शेड्यूल हुआ है class, मैथ class मेरा है सिक्स थर्टी पी एम से सेवन पी एम तक। नहीं तो आप लोगों को देखिए यहाँ पर एक आप लोगों को नोटिफिकेशन भी चला आएगा मोबाइल में कि आप लोगों का class कब कब है। मोर ऑप्शन में आप क्लिक करके यहाँ पर मैं मोर ऑप्शन में जाके मोर ऑप्शन में कैलेंडर को क्लिक कीजिए। उसके बाद आप लोगों को दिखाई देगा कौन सा कौन सा class आप लोगों का कौन सा दिन शेड्यूल हुआ है। जैसे कि मेरा है ट्वेंटी फिफ्थ जून में सिक्स थर्टी पी एम से seven thirty P M, seven P M तक class है। और यहाँ पर एक ऑप्शन दिया होगा आपको ज्वाइन, जिस टाइम पर आपका class है उस टाइम पर आप join कर कर लीजिएगा। मतलब you have to join on the class when that class is schedule. मतलब आप लोगों का सिक्स थर्टी में शेड्यूल हुआ है तो सिक्स थर्टी पी एम में आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद और ऑप्शन भी है, बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि आप लोगों को class में जाके join करना है, जैसे मैं join कर लेती हूँ। उसके बाद आप लोगों को ऐसे ही ऑप्शन आएगा, यहाँ पर वो लिखा होगा आपका join now option, there will be option join now option. First you have to click on that join now option. यहाँ पर असाइनमेंट का ऑप्शन भी है। असाइनमेंट के ऊपर क्लिक करने के बाद whether a teacher assign a, suppose assign a question for you, अगर आप लोगों को कुछ असाइनमेंट दिया हुआ है आपके टीचर ने, यहाँ पर आपको डिस्प्ले होगा, ठीक है। चार्ट, यहाँ पर चार्ट भी कर सकते हैं किसी के टीचर को आप कुछ मतलब दोस्तों को भी आप चार्ट कर सकते हैं, अगर वो प्राइवेट ना हो तो आप चार्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर एक्टिविटी भी है, जैसे कि सब एक्टिविटी आपको नोटिफिकेशन भी आ गया होगा, अगर शेड्यूल होगा, यहाँ पर असाइनमेंट भी मिल जाएगा आपको। टीम्स में आप चेक कर सकते हैं और मोर ऑप्शन में भी फाइल्स ये सब चेक कर सकते हैं, ठीक है। आप लोगों को अभी कुछ करना नहीं है, सिर्फ class kaise join करते हैं आप, वो शेड्यूल कैसे होता है वो सब आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। कैलेंडर में जाना है, उसके बाद कैलेंडर के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको ज्वाइन ऑप्शन आ जाएगा, कौन से कौन से दिन में कौन सा कौन सा class है, आप join कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोगों को और कुछ डाउट है तो आप बता दीजिएगा, ठीक है। I think I will solve your all the queries. अगर आप लोगों को कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझे डाल दीजिए, मैं आप लोगों का क्वेरी सॉल्व करने के लिए ट्राई करूँगी, ठीक है। Okay, I hope all you clear all about this uh, team, uh, all the students clear all how to join on team uh, or attend a class on team. Uh, thank you, thank you for watching, thank you.